अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, यदि आप कुवैत में रहते हो और कुवैत के अहम खबरों से हमेशा वाकिफ़ रहना चाहते हो तो ये वीडियो को बिना स्किप का पूरा देखिए। चैनल पे नहीं हो या फिर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा फ्री में मिलती रहे। तो साथियों, आज की जो वीडियो में दोस्तों खबर सुनाने वाला हूँ दोस्तों, ये भारत और कुवैत के बीच में है, जो कि बहुत ही अच्छी खबर आ रही है। तो खबर क्या दोस्तों वो जान लेते हैं, और भी कुछ खबरें हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो खबर दोस्तों आ रही है, भारत के इन चार शहरों से कुवैत के लिए आज संचालित हुई डायरेक्ट फ्लाइटें। साथियों, जैसा कि आप लोगों को पता है कि इंडिया और कुवैत के बीच में जो जो डायरेक्ट फ्लाइट है वो चालू हो चुका है। सबसे पहली फ्लाइट दोस्तों दो तीन दिन पहले हो गया था, जो कि करीब करीब एक सौ सड़सठ लोगों को इंडिया से कुवैत पहुंचाया गया। हाल में हाल में ही कुवैत भारत के लिए सीधी उड़ान संचालित करने की घोषणा करी थी और अब इस घोषणा के बाद से भारत से कुवैत के लिए सीधी उड़ान का शुरुआत आज कोची से पहली उड़ान के साथ शुरू हो चुकी है। मिली जानकारी के अनुसार दोस्तों, आज जजीरा एयरवेज के फ्लाइट नंबर चौदह सौ छः एक सौ सड़सठ यात्रियों के साथ लगभग डेढ़ साल के लंबे अंतराल के बाद भारत से उड़ान भरी और आज सुबह साढ़े पाँच बजे कुवैत अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर उतारी गई। बताया जा रहा है कि जजीरा एयरवेज की फ्लाइट नंबर चौदह सौ छः जो कि कोची एयरपोर्ट से उड़ान भरी थी। तो दोस्तों आज के दिन कोची से दोस्तों फ्लाइट उड़ान भरी एक सौ सड़सठ यात्रियों को सुबह साढ़े पाँच बजे आज के दिन पहुंचाया गया जजीरा एयरवेज के जरिए कुवैत इंटरनेशनल एयरपोर्ट। तो दोस्तों ये फ्लाइट जो ये फ्लाइट जो लैंड की। कोची के अलावा कुवैत एयरवेज की एक और अन्य अन्य उड़ान जो कि के ए सी तेरह सौ दो जो मुंबई एयरपोर्ट से उड़ान भरी और सुबह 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 छः बजे कुवैत एयरपोर्ट पर पहुंची। इसके साथ ही चेन्नई से के ए सी तेरह सौ चौवालीस की उड़ान भरी और कुवैत एयरपोर्ट पर सुबह साढ़े छः बजे उतरी। इन दो फ्लाइटों के अलावा तीसरी फ्लाइट दिल्ली से जजीरा एयरवेज की फ्लाइट चौदह सौ दस संचालित हुई और यहाँ यात्रियों को लेकर कुवैत एयरपोर्ट पर आज सुबह सात बजे उतरी है। तो दोस्तों कुल मिला के तीन कोची, मुंबई और चेन्नई के अलावा चौथी फ्लाइट जो है अहमदाबाद से कुवैत आने के लिए आज शेड्यूल्ड है। इंडिगो एयरलाइंस इस फ्लाइट के आज शाम कुवैत एयरपोर्ट पर लैंड लैंड की उम्मीद है। तो दोस्तों ये क, तो दोस्तों कल के दिन तीन शहरों से फ्लाइट आई, कोची, मुंबई और चेन्नई। और दोस्तों आज आज कल शाम में इंडिगो एयरलाइंस के जरिए अहमदाबाद से फ्लाइट जो है वो उड़ान भरी है। आपको बता दें कुवैत ने कोरोना वायरस की वजह से यात्रा को प्रतिबंध लगाया था, जिसकी वजह से दोस्तों काफ़ी दिनों से फ्लाइट को बंद किया गया था। गौरतलब है कि हाल ही में भारत से कुवैत के लिए साप्ताहिक सप्ताह में दोस्तों मैं आपको पता होगा कि 5,528 लोगों को हर दिन वहां पे मतलब एक सप्ताह में लाया जाएगा। जानकारी के अनुसार कोटा निर्धारित किया गया। जानकारी भेज दिए गए पत्रों में से नागरिक उड्डयन मंत्रालय के इंजीनियर यूसुफ अल फौजी ने भारत से सीधे उड़ाने के लिए नए कोटा के बारे में मंत्रिपरिषद को जानकारी दी थी। इसके मुताबिक भारत से कुवैत को एक हफ्ते में कुल पाँच हज़ार पाँच सौ अट्ठाईस सीटें आवंटित होगी। पत्र के अनुसार रविवार को छः सौ छप्पन, ग्यारह सौ बारह सोमवार को, छः सौ अड़सठ मंगलवार को, छः सौ अड़सठ बुधवार को और ग्यारह सौ अट्ठासी गुरुवार को, छः सौ अड़तीस शुक्रवार को, शनिवार को छः सात सौ अड़तीस लोगों को लाया जाएगा। तो दोस्तों एक हफ्ते में कुल मिला के पाँच हज़ार पाँच सौ अट्ठाईस लोगों को लाया जाएगा। दोस्तों किस दिन कितना लाया जाएगा ये सामने आपको दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। तो दोस्तों आप बिल्कुल आसान तरीके से आप टिकट को आप ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, आप टिकट आप आराम से ले सकते हो।
साथियों, अगली जो खबर आ रही है वो भी इंडिया और कुवैत के बीच में आ रही है। दोस्तों बताना चाहूंगा, Kuwait and India sign cooperation agreement to recruit domestic worker. साथियों, कुवैत और इंडिया के बीच में एक एग्रीमेंट साइन हुआ है जो कि सेवंथ मीटिंग में जो जॉइंट वर्किंग ग्रुप होता है labour and workforce development among the worker, इसके बीच में दोस्तों हुआ है। तो कुवैत के जो असिस्टेंट फॉरेन मिनिस्टर है consular affair Ibrahim Al Mudaifi and Kuwaiti delegation include representative for minister of interior. दोस्तों इंडिया और इसके बीच में जो डोमेस्टिक वर्कर जो आते हैं इसको लेकर कुछ एग्रीमेंट हुआ है, कुछ कुछ दोनों देशों के बीच में कुछ बातचीत हुई है कि डोमेस्टिक वर्करों की जो कमी लगातार वहां पे कुवैत में हो रही है, तो डोमेस्टिक वर्करों को कैसे लाई। डोमेस्टिक वर्कर दोस्तों होता है घरेलू जो वर्कर होते हैं, घरेलू में काम करने वाले, उसी को डोमेस्टिक वर्कर कहा जाता है। तो इसके बीच में दोस्तों दोनों देशों के बीच में बातचीत हुई है। तो ये कुछ अपडेट थी साथियों जो कुवैत से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दे, दोस्तों के साथ शेयर कर दे ताकि और भी लोगों को इसकी जानकारी हो सके। मिलते।